हाई फेंड्स आज मैं ये वीडियो पे ऐसे फाइब टिप्स बताऊंगा जिससे आप किसी भी बॉल पेन का बॉल पेन से ड्राइंग बना पाऊगे और स्मूथ सेडिंग भी दे सकोगे और कुछ ऐसे बेसिक भी चीजे पहले बता दूंगा उसके बाद फाइब टिप्स भी बता दूंगा जैसे जिससे आप लोग बहुत अच्छे से बॉल पेन का ड्राइंग कर पाऊगे और फ्रेंड्स कुछ लोग मुझे इंस्टा पे समेश कर रहे थे कि मैंने वो जो बॉल पेन से ड्राइंग किया हूँ वो मैंने कुछ-कुछ जगा में वीडियो स्किप किया उस टाइम मैंने ब्लू कलर यूज किया हूँ ऐसा कोई बात नहीं है मेरा जब रात हो जाता है ड्राइंग करते करते तब मैं सुट नहीं कर पता हूँ क्योंकि मेरा लाइट उतना अच्छा नहीं है इसलिए मैं उस टाइम जास्ट वीडियो बंद कर कैसे ही लाइट के पा आपको बताऊंगा फाइट जिससे स्मूज सेडिंग भी कर पाऊगे बाल पेन का कलरिंग ड्रॉइंग भी कर पाऊगे कुछ भी कर पाऊगे बाल पेन बाल पेन से एंड उसके साथ-साथ मैं छोटा सा चोटा से एक होर्स का आई किया हूँ तो उसको देखिए कैसे कर रहा जब बाल पेन से ड्रॉइंग करना सुरू करते हो तो यह मत सोचना कि घंडा या देर घंटे में इसको कॉंप्लीट कर लूँगा और एक दिन में या दो दिन में कॉंप्लीट कर दूँगा आप यह सोचके बैठना जितना टाइम लेना है इसको लेने दो लेकिन मुझे परता है और बहुत ध्यान लगे करना पड़ता है तो फिर जो फाइब टीप से उसमें से जो पहला टीप से वह राइफ पेपर चूज आपको तो पता यह किसी भी तरह का ड्रॉइंग आप करने जाओ तो सही पेपर चूज करना पड़ता है अगर आप गलती पेपर सोच ल आपको कहते है होट पेपर यह पेपर वाटा कलर का एक वेडियंट है वाटा कलर का थ्री वेडियंट पेपर होता है एक होता है रोप्रेस्ट एक होता है कोल प्रेस्ट और एक होता है होट प्रेस्ट होट प्रेस्ट ज्यादा स्मूध होता है लेकिन पूरा आईभूरी की तरह बहुत जादा स्मूध नहीं होता थोड़ा टेक्स्चर रहता है इसलिए यह पेपर मुझे अच्छा लगता है आपको ही पेपर चूस करना है जिसमें बहुत जादा टेक्स्चर नहीं और बहुत कम भी नहीं स्मूध है लेकिन थोड़ा टेक्स्चर रहता है इसमें जो पडॉइंग अच्छा नही़ होता, क्योंकि आप जो च्हों कर रहे हो उसमें थोरा ज़र जाही है, ऀ स्कील मुद्टार जाथ के उपर झना उनिद्ट करता है, तो फ्रेंट्स आपको यह सोचना पड़ेगा कि मैं पेल से जब ड्रोइंग कर रहा हूं मैं किस जगह पे कितना प्रेशर दूंगा और आपको यह कॉंट्रोल करना पड़ेगा मैं अगर इधर लाइट सेडिंग कर रहा हूं तो मुझे जितना प्रेशर देना है हर एक जगह इसा लगेगा कुछ एक कटा हुआ है इसा लगेगा स्मूथ बला को हिस्सा नहीं आएगा और जो लोग मुझे इस्टाग्रम पर बता की समूध कैसे लाते हैं इतना स्मूध होता है तो आप स्रूरूर कलार यूगे एसा कुछ नहィं है देखिए मैं लाइन एकके बाद लाइन दे रहा हूं एक सब्सक्राइन देते है duelicht जो हिससा है उसain हो मैं एक तरह से पूरा है कर रहा हू Chris इसलिए वह पूरा जगह लग रहा है कि एक एक कलर है एक लाइट सेडिंग है कुछ-कुछ जगह ऐसा लगता है कि पेन से नहीं किया हुआ है क्यूंकि वह जगह बहुत जादा सॉप्ट हो जाता है दिखने में इसलिए तो आपको सही प्रेसर है हाथ का जो प्रेसर है वह साथ तीफ है लाइन गप Anakож के ये जो में थैली बहां था कि सब्सक्राइब लेकिन देखिए जब फास्दा गया है उसके नीचे जो फिर से और एक लाइन दे तो उसमें कभी-कभी क्या होता है ? गैप हो जाता है मतलब थोड़ा दूर हो जाता है उसके करन क्या होता है ? बीच में तोड़ा हुआइट वाला हिस्सा दिखता है तो आपको practice में क्या करना पड़ेगा ? कि धीरे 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 आप कोसिस करेंगे कि वह दोनों का जो लाइन गैपिंग है वह गैप धीरे धीरे छोटा हो जाए सोचिली जी कि आप कोई stroke से काम कर रहे है pencil या pen stroke से काम कर रहे है तब लाइन में गैपिंग होना ज़रूर ही है लेकिन आप यह पर stroke नहीं कर रहे है आप एक smooth realistic drawing कर रहे है realistic drawing करने पर आपको क्या करने पड़ेगा पहला जो लाइन दे रहे उसके नीचे जब लाइन दे रहे उसमें gap नहीं रहना चाहिए अगर gap रहेगा तो आपको देखने में उतना smooth नहीं लगेगा एक तरह एक जैसा feel नहीं आएगा तो इसलिए आपको देखना पड़ेगा कि यह line में कितना gap हो रहा है अगर करते करते line में gap हो गया तो फिर से वह gap है उहाँ पहले color कर लीजे और pressure control करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर दोनों line में एक line dark, एक line light हो गया तो अच्छा नहीं दिखता है तो इसलिए आपको pressure भी control करना पड़ेगा और line gap जो है वह भी देखना पड़ेगा और देखिए मैं यहाँ पर दो पेन लिया हूँ एक orange color का एक थोड़ा transparent जैसा color है जो transparent है वह थोड़ा उसका निप थोड़ा मोटा है और जो जिसका जो औरेंज बाला है वह पतला है ठीक है मैं दोनों से जहाँ पर line gap छूट जा रहा है तो मैं पतला वाला निप से वहाँ पर gaping को भड़ दे रहा हूँ इसलिए smooth भी लग रहा है वह जो देखिए drawing है वहाँ पर smooth लग रहा है जो light वाला हिस्सा है तो ओके फ्रेंड यह था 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 वाला टिप्स और जो फोर्थ वाला टिप्स है वह है मोटा निप बाला पिन्स हर बग उस करना जब आप drawing करने बैठ रहे तो आपको line gap कब जादा होगा जब आपका पतला निप होगा तो आपको एक ट्व थीकने झेत राने में आपको 2 तेनटो लाइन देना पाड़ेगा तो इसलिए आपको मोटा निप बाला वाल-पिन हर बक में उस करना पड़े इसलिए देखिए मैं यहाए पर 2 पिन लिया वह हूँ बी आईसी का पेन है और बी आईसी का जो पेन है एक मोटा वाला नीव है पतला वाला नीव है मैं मोटा वाला नीव से सेडिंग कर रहा हूँ जहां जहां पर लाइन गैप हो रहा है मैं उदर पतला वाला नीव से भर दे रहा हूँ तो आपको एक मोटा वाला नीव रहना फिप्ट बाला टीफ से ओ लो बजेट पेंड लो बजेट पेंड की वह लो क्योंकि आप अगाई यह जो मैं ब्याइश का पेंड यूज कर रहा हूं यह मुझे लगभख पांच या पांच से थोड़ा जादा पड़ता है ओ जो औरेंज बाला दोनों का ही प्राइज पांच यह पांच से थोड़ा सा जादा पूरता है इधर उधर होता है क्योंकि मैं आपको चीप पेंड क्यू लेना है अगर आप ज़्यादा एक्सपेंसिफ नेंगे तो उसका नीब बहुत अच्छा होता है और बहुत स्मूध होता है तो आप पहली जब उसको थोड़ा लिखें कि आप जब ऐसे ड्रॉइंग करने बैठोंगे तो आप जो लाइड बाला शेडिंग आप नहीं ला पाएंगे उससे वह इतना स्मूध होता है कि आप थोड़ा सा प्रेसर देंगे उससे यो डार्क बाल जो का इंख है उससे निकल आएगा तिसलिए आपको हर वक्त जो लो ब प्रेसर देने से ज्यादा इंग निकल के आ रहा है तब मैं क्या करता हूं तब मैं दुसरा वाला पेंट चूज कर लाता हूं और जो यह पेंट है इससे मैं राइटिंग या कुछ भी स्क्रिप्ट कुछ भी लिख लेता हूं इसलिए आप ऐसा चूज करना कि थोड़ा लो थोड़ा फास्ट है लेकिन ज्यादा फास्ट नहीं किया हूं ओके फ्रेंड्स अज के लिए इतना है आपको अगर इस वीडियो से कोई हेल्प मिला है तो प्लीज लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और नोटिपिकेशन बेल को भी बजा दीजिए जिससे आपको पहला ऐसी तरह का जो ट्यूट्रियल है या आर्ट रिलेटेट कोई भी वीडियो आपको सबसे पहले नोटिपिकेशन मिल जाए और थैंक्स पॉर्ट